Good morning to all of you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Banking Wallah में। I hope आप बेहतरीन होंगे। सुबह आठ बजे का सेशन पूरे डेडिकेशन के साथ आप लोगों ने लगाया होगा, एक एक शब्द को ध्यान से पढ़ा होगा, एमसीक्यूज करने की कला भी सीखी होगी, पैसेज को कैसे एनालाइज किया जाए वो भी सीखा होगा, और हर रोज एक नई डायरेक्शन में जो है आप आगे बढ़ रहे होंगे। मैं अभी से अश्योर करता हूं, आपको हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूं कि आपका जो एडिटोरियल सेशन है वो गेम चेंजर बनेगा आपके एग्जामिनेशन में, जब बात रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की आएगी। बाकी जो बचा हुआ हिस्सा है उसके लिए हम जो है सुपर मॉक्स लेकर आए हैं। देखिए ये अश्योरिटी है कि सेशन में देखो भैया लर्निंग तो बहुत ज़बरदस्त वाली मिलेगी, सिर्फ प्रैक्टिस के बारे में नहीं है, बहुत कुछ सीख कर जाओगे आज की क्लास से। पेशेंस रखना, नॉन डिस्ट्रैक्टेड एनवायरनमेंट में पढ़ना, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, और मेरी बात को ध्यान से सुनना। एक घंटे में दो घंटे की लर्निंग मैं आपको देकर जाऊंगा, साथ में प्रैक्टिस तो करवा ही रहा हूं। आज जो है मैंने चीजों को भी थोड़ा सा बदला है। कैसे बदला है कि आज जो है मैं आपको नए पैटर्न पर लेकर जा रहा हूं, जहां पर एरर डिटेक्शन का जो नया पैटर्न है उसके दो टाइप्स मैंने उठाए हैं, कॉलम बेस्ड क्वेश्चन के दो टाइप्स मैंने उठाए हैं, और ये ध्यान में रखकर उठाए हैं कि इस क्लास में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो शुरुआत कर रहे होंगे, तो राइट फ्रॉम the basic पकड़ेंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट्स जो है वो सीखेंगे और बढ़िया कॉन्सेप्ट्स जो है वो भी सीखेंगे। क्लियर है? चलिए शुरुआत करते हैं। यार एनर्जी वाला ई दो मुझे, अगर सारे के सारे एक्साइटेड हो, एकदम तैयार हो क्लास के लिए तो एवरीबॉडी प्लीज। चलिए बहुत बढ़िया शुरुआत करते हैं, सीधे मुद्दे की बात पर आएंगे। आ, ये सब आप जानते हैं। आ, खुल जा सिम सिम एक नया भाई इवेंट आ रहा है, बहुत मजेदार होगा। हालांकि मुझे कुछ ज्यादा पता नहीं है इसके बारे में, थोड़ा बहुत पता है, बट हाँ देखो यार मजा आएगा, ये तो तय है। यहाँ पर देखो एक बात, इंग्लिश वाणी प्रो नहीं लिया हुआ है तो तुम जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करोगे। लाइफ टाइम में, मैं तुम्हें अभी लिख के दे सकता हूँ, लाइफ टाइम में तुम्हें कभी भी दोबारा मेरा कोर्स थ्री फोर्टी नाइन पे नहीं मिलेगा। आज तक नहीं हुआ, क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं स्पोकन इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, इसीलिए मैंने इसको थ्री फोर्टी नाइन पे लॉन्च किया है। अगली बार हज़ार से कम पे करूंगा ही नहीं, ठीक है। और साथ में बेसिक ग्रामर का भी पूरा कोर्स है, नहीं किया तो कर लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं, नहीं कर रहे तो कोई बात ही नहीं है, मौज में रहो। आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरुआत करते हैं, सीधे सवालों पर आएंगे, ध्यान से सुनिएगा। एरर डिटेक्शन का सबसे इंपॉर्टेंट कला क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट कला है सेंटेंस को पढ़ना, रूल को साइड में रखना, पहले ये देखना कि वो कह क्या रहा है, मीनिंग क्या है इसका। मीनिंग के बाद कॉन्सेप्ट को याद करना कि कहां पर आपको गड़बड़ लग रही है। सेंटेंस को कभी भी ऐसे मत पढ़िएगा कि तुझ में एरर, तुझ में एरर, तू भी बेवफा, तू भी बेवफा, तू भी बेवफा, ऐसे करके करोगे ना तो तुम्हें सभी बेवफा नजर आएंगे, कभी लॉयल्टी मिलेगी नहीं तुम्हें लाइफ में। तुम्हें लगेगा कि हर शब्द में एरर है, क्योंकि जब घूर से घूर के देखते हैं, जोर से देखते हैं और शक भरी नजर से देखते हैं तो फिर अपने भी पराये लगने लग जाते हैं। यही कहने का मतलब है, एक आम आदमी की नजर से पढ़िएगा, नॉर्मल नजर से पढ़िएगा। नेचुरली अगर कोई एरर दिमाग में आ रहा है तो वो एरर होगा, वरना नहीं होगा। आई होप क्लियर हुआ होगा। आते हैं पहले सवाल पर। फर्स्ट क्वेश्चन, 45 सेकंड्स दे रहा हूं मैं आपको, 45 सेकंड्स आपके शुरू होते हैं अब। मैं थोड़ा सा यार इसको ऊपर कर देता हूं, आई थिंक एरर ऑप्शंस नहीं दिख रहे होंगे कुछ बच्चों को। चलिए, दो जगह एरर है, two part of the sentence, दो हिस्सों में एरर है, कौन से में है बताना है आपने, कौन से दो हिस्से हैं। चलो भैया लर्निंग शुरू करते हैं। मैं देख रहा हूं कि ज्यादातर बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, पहले सवाल का ही ज्यादातर गलत आंसर दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं जरा समझते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है, क्या कहने की कोशिश की जा रही है। The the effortless chic design of the interiors is matched by the luxury of the facilities which includes an indoor pool, a hot tub, a health club and restaurant. अगर यहां पर हम जरा गौर से देखें तो समझेंगे कि पूरा ही जो सेंटेंस है वो प्रेजेंट में लिखा जा रहा है, प्रेजेंट में, प्रेजेंट के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, ठीक है, कि जो ये डिजाइन है इसमें क्या शामिल है, इसमें लग्जरी शामिल है फैसिलिटीज की, इंडोर पूल है, हॉट टब है, हेल्थ क्लब है, रेस्टोरेंट है। तो अगर देखो मैं एक सिंपल सा सेंटेंस लिख रहा हूं, मैंने कहा I bought a pen and pencil, ठीक है। मान लीजिए मैंने ये सेंटेंस लिखा I bought a pen and pencil, ये सेंटेंस गलत है, सुनने में आपको सही लग रहा होगा, गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि हम जानते हैं हमने दो चीजें खरीदी हैं, एक पेन खरीदा है और एक हमने पेंसिल खरीदी है, बीच में क्या लगाया है, एंड लगाया है। याद रखें एंड से हमेशा सेम चीजें जुड़ती हैं, सिमिलर चीजें। सिमिलर से मेरा क्या मतलब है, पेन है, पेंसिल है। अब आप देख रहे हैं पेन से पहले ए लगा हुआ है, तो तब तक ये जुड़ नहीं पाएगा जब तक इससे पहले ए ना लगा हो, ठीक है। आपको लिखना पड़ेगा a pen and a pencil, I bought a pen and a pencil. अब जाके ये क्या होगा, सही होगा। जो कंजंक्शन एंड होता है वो सिमिलर चीजों को जोड़ता है। तो अगर हम आखिरी हिस्से में आए कि यहां पर कहा जा रहा है कि फैसिलिटीज में शामिल था क्या, एक इंडोर पूल शामिल था, क्या लगाया, एन। एक हॉट टब शामिल था, क्या लगाया, ए। एक हेल्थ क्लब शामिल था, क्या लगाया, ए। और क्या शामिल था, रेस्टोरेंट। इसने कौन सी तुम्हारी भैंस चुरा ली है जो इसके आगे तुम ए नहीं लगा रहे हो? जब तुम्हें दिख रहा है कि सारे नाउन जो हैं वो एक साथ जुड़े हुए हैं, तो why are you not placing a before this? सबसे कॉमन, सबसे बेसिक एरर तो यही है। तो अगर यहां पर आप ए लगाओगे तो सही होगा, पहली प्रॉब्लम ये है। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो जरा दूसरा ऑप्शन देखते हैं। मैंने कहा I bought a pen which write in blue. ठीक है, पहला सेंटेंस। दूसरा मैंने लिखा I bought pens which write in blue, writes in blue. अब देखो इस बात को समझना, जरा ध्यान से सुनना। जब भी हम, जब भी हम क्या करते हैं, जब भी हम विच लगाते हैं, तो ये जो विच होता है ना, किसके लिए लगाए? मैंने एक पेन खरीदा जो नीले कलर में लिखता है। नीले कलर में क्या लिखता है? पेन लिखता है। तो ये विच किसके लिए लगा हुआ है? पेन के लिए लगा हुआ है। अगर मैं कहूँ ये पेन कैसा है, सिंगुलर है, प्लूरल है, आप कहेंगे सर सिंगुलर है। अगर बेटा ये पेन सिंगुलर है तो ये विच भी सिंगुलर है, और अगर ये विच सिंगुलर है तो हम जानते हैं कि जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो क्रिया के आगे एस लगाया जाता है। हमें लिखना पड़ेगा I bought a pen which writes in blue, which writes in blue. वहीं दूसरे सेंटेंस में जाएँगे, आई बॉट पेन्स, ये विच अब किसके लिए लगा हुआ है? पेन्स के लिए लगा हुआ है, यानी ये विच क्या है? प्लूरल है। अगर ये प्लूरल है तो इसका मतलब है एस लगने की संभावना नहीं है, प्लूरल नाउन्स के बाद तो एस लगता नहीं है, तो यहां पर राइट इन ब्लू होना चाहिए। अगर इसी कॉन्सेप्ट को हम यहां पर लगाएं, अगर हम इसी सेंटेंस को क्या लगाएं, साइड में लगाएं, आ, उसमें लगाएं फैसिलिटीज विच, ये विच किसके लिए लगा हुआ है? फैसिलिटीज के लिए। एक फैसिलिटी की बात हो रही है, एक से ज्यादा की, एक से ज्यादा, तो ये क्या है? प्लूरल है। अगर ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल होगा, अगर ये प्लूरल है तो यहां पर एस नहीं आना चाहिए, इंक्लूड जो है वो आना चाहिए। क्या आना चाहिए? इंक्लूड जो है वो यहां पर आना चाहिए। इसका जो एरर आप देख रहे हैं वो कहां पर है? एक तो थर्ड पार्ट में एरर है और एक फोर्थ पार्ट में एरर है। सी जो है वो आपका राइट आंसर है। I hope सभी को क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो एक बार सीएल टाइप कर देना। चलो, एक बच्चा कह रहा है सर आपने रूल, आपने कहा था रूल को साइड में रख देना, मैंने साइड में ही रख दिया। भैया रूल को साइड, रूल तो होता नहीं पहली बात, कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट को साइड में रखने के लिए नहीं बोला था, ठीक है, दिमाग को साइड में रखने के लिए नहीं बोला था, कॉन्सेप्ट पकड़ के सेंटेंस पढ़ने के लिए बोला था, ठीक है। ये तो वही वाली बात हो गई, तुम्हारी गर्लफ्रेंड कहती है कि तीन चार प्यार भरे शब्द बोल दो जरा, और तुम कहते हो डर के आगे जीत है, ठीक है। तो दोनों में बहुत डिफरेंस है ना, समझो ना मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। कॉन्सेप्ट को पकड़ो, पहले सेंटेंस को पढ़ो एक बार, फिर जो है आंसर दो, ठीक है। दिमाग को साइड में, भेजे को साइड में मत रखो।
देखते हैं कितने लोगों ने जो है आंसर दिया है। पांच प्रतिशत बच्चे जो हैं वो आंसर दे रहे हैं, पांच प्रतिशत बच्चे जो है आंसर दे रहे हैं। I hope clear होगा। चिक डिजाइन क्या होता है? एक डिजाइन का टाइप होता है। आपने देखा होगा पैटर्न वाला जो डिजाइन होता है उसको चिक डिजाइन कहते हैं। I hope clear होगा। सेकंड क्वेश्चन में जा रहे हैं, अच्छे से पढ़िएगा, आंसर करिएगा। Second question for you guys, पढ़ लीजिए। मैं पैंतालीस सेकंड फिर दे रहा हूं, क्या याद रखोगे तुम लोग? इतना समय जरा अपना कॉमन सेंस यूज करो ना। इतना समय अगर टीचर दे रहा है तो क्यों दे रहा होगा? अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके सेंटेंस सही हो जाता तो देता ना, तीस सेकंड देता। ज्यादा समय दे रहा हूं ना तो सोचने के लिए दे रहा हूं, तो यार इसको बढ़ने दिया करो, सोचा करो आराम से। इतनी जल्दी क्या है आंसर देने की। जरा पढ़ते हैं, देखिए क्या कहा जा रहा है। India battled its worst desert locust outbreak in June July this year that the spread to nine heartland states and crop losses were reported in parts of Rajasthan and UP. एक बहुत अच्छे लेवल का सवाल है, इसको टुकड़ों में करते हैं हम पहले। देखो जरा ध्यान से सुनना, ठीक है। अब देखो एक कंजंक्शन है दैट, अब ध्यान से सुनना मेरी बात को बहुत फोकस से। दैट एक कंजंक्शन है। अब अगर दैट बेटा कंजंक्शन है तो इसका मतलब है इसने दो सेंटेंसेस को जोड़ा होगा। तो अगर इसने दो सेंटेंसेस को जोड़ा है तो पहला सेंटेंस तो बेटा ये रहा होगा यहां से लेकर यहां तक, और दूसरा सेंटेंस रहा होगा यहां से लेकर यहां तक। इतने में मुझे लगता है किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि दैट क्या कर रहा है, जोड़ रहा है, राइट। मैं तन्नू बेटा मुझे जरूर आप कांटेक्ट करना, मैसेज करो, मैं आपको जरूर बताऊंगा, मैं डेफिनेटली बताऊंगा। आप मुझे अपनी लोकेशन बताओ, अगर सीवियर कंसर्न है तो मैं जरूर बताऊंगा। अब अगर जरा आप ये दूसरा सेंटेंस देखिए, जब आपने दूसरा सेंटेंस देखा, पहले के एरर की बात ही नहीं कर रहा, मैंने आपको एक चीज सिखाई है, वो क्या है कि जब हम किसी सेंटेंस में प्रपोजिशन लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं, प्रपोजिशन लगा देते हैं, तो प्रपोजिशन के बाद वाले नाउन्स जो होते हैं वो कभी भी सब्जेक्ट्स नहीं बन सकते, कभी भी सब्जेक्ट्स नहीं बन सकते। सब्जेक्ट हमेशा प्रपोजिशन से पहले बैठा होता है। इसका मतलब है ये दा लगा हुआ है तो ये आपका सब्जेक्ट है, और अगर ये आपका सब्जेक्ट है तो हम जानते हैं जो हमारी क्रिया होती है वो सब्जेक्ट के हिसाब से लगती है। तो यहां पर वर नहीं आना चाहिए, क्या आना चाहिए, वॉज आना चाहिए। अब अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो आप इसके मीनिंग के आधार पर कर लीजिए कि जो स्प्रेड का मतलब होता है फैला, फैल गया कोई चीज, ये जो फैलाव है जो नौ स्टेट्स में हुआ है और जो क्रॉप लॉसेज हुए हैं जो रिपोर्ट किए गए हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे वॉज जो है वो राइट आंसर आना चाहिए। अब दूसरा प्रॉब्लम अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दूसरा प्रॉब्लम है दैट में। कैसे? India battled its worst desert locust outbreak. Bharat जो है जूझ रहा है या जूझ चुका है या जूझा था अपने सबसे बुरे, ये जो लोकस्ट होता है, लोकस्ट क्या होता है आपने देखा होगा खेतों में जो है, अ, फसल जब आई थिंक कट रही होती है तब एक, अ, हेलीकॉप्टर जैसे जो है इंसेक्ट्स आ जाते हैं, उनको लोकस्ट कहा जाता है, ठीक है। तो उसी के आउटब्रेक की बात कर रही है। कहा जा रहा है कि जून जुलाई में क्या हो गया था, इसका आउटब्रेक हो गया था। अब यहां दैट हम तब लगाते हैं जब हम आगे क्या का आंसर दे रहे होते हैं। मैंने कहा he told me that he was ill, he told me that he was ill. ये आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन अगर आप कॉमन सेंस लगाएँ और मुझसे पूछें कि सर ये दैट आपने क्यों लगाया है, मैं आपको एक सिंपल सा आंसर दूँगा। जब आगे वाली क्लॉज में हमें व्हाट का आंसर देना होता है, किसका आंसर? What का। ही टोल्ड मी, उसने मुझे क्या बताया? उसने मुझे बताया कि वो बीमार था। उसने मुझे क्या बताया? ये बताया कि वो बीमार था। जब हमें व्हाट का आंसर देना होता है तब हम दैट लगाते हैं। तब हम क्या लगाते हैं? That, that लगाते हैं, ठीक है। तो ही टोल्ड मी क्या बताया कि वो बीमार था। क्या यहाँ पर ये क्या का आंसर है? इंडिया बैटल्ड इट्स, इंडिया ने जो है सबसे बुरे लोकस्ट आउटब्रेक से जूझा जून जुलाई में इस साल। जो स्प्रेड था, जो फैलाव था नौ स्टेट्स में और जो क्रॉप लॉसेस थे वो रिपोर्ट किए गए राजस्थान और यूपी में। क्या ये व्हाट का आंसर है? नहीं। यहाँ पर एक सिंपल सा कंजंक्शन आएगा, and, and the spread to nine. एक तो सबसे बुरे आउटब्रेक से जूझा और इसका जो फैलाव था वो नौ स्टेट्स तक जो है वो गया, चार में और आप देखेंगे तीन में जो है एरर है। वाकई में डिफिकल्ट क्वेश्चन था, अच्छा खासा दिमाग लगने वाला क्वेश्चन था, मेंस लेवल का क्वेश्चन था। अगर आपसे सॉल्व नहीं हुआ चिंता की कोई बात नहीं है, चिल पिल लो, धीरे धीरे सीखेंगे। आपको यहाँ से सीखना क्या है, पहली चीज आपको ये सीखनी है कि दैट हम तब लगाते हैं जब हम व्हाट का रिप्लाई देते हैं, पहली चीज। दूसरी चीज हमने सीखनी है कि सब्जेक्ट हमेशा प्रपोजिशन से पहले जो है लगा हुआ होता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। पहले एक बार, अ, रैंकिंग देख लेते हैं। सी ऑप्शन कितने लोगों ने सही किया है? अ, 13.6% बच्चे जो है राइट आंसर जो है वो ले रहे हैं। अगला सवाल देखिए, अच्छे से पढ़िएगा, आंसर आएगा अगर आप पढ़ोगे ढंग से। मुझे पता था ये सवाल कोई ना कोई जरूर पूछेगा। चलो आंसर करता हूं इसको एक बार।
चलिए जरा देखते हैं, आंसर में हम जाएंगे। पहले, इससे पहले एक सवाल था बच्चे का, ये मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों का सवाल हो सकता है कि अक्सर ये बताया जाता है कि जब हम सुपरलेटिव डिग्री लगाते हैं तो उससे पहले आर्टिकल दा लगाते हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जब भी हम सुपरलेटिव लगाते हैं तो पहले आर्टिकल दा लगाते हैं। सवाल है कि इसमें आर्टिकल दा क्यों नहीं आया, जरा ध्यान से समझो। आपको याद है, अगर आपने मेरा मैराथन देखा है या फिर आप मेरे किसी पेड बैच में आए, अगर आप पेड बैच में नहीं हैं तो मैं सबको सजेस्ट करूंगा Banking Wallah पर मेरे दो मैराथन क्लासेस पड़ी हैं, टोटल मिलाकर सात घंटे की हैं, दोनों एक बार में देख लोगे, आपकी नाइन्टी परसेंट ग्रामर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। सपोज करो कुछ वर्ड्स होते हैं जैसे माय है, योर है, अवर है, इट्स है, ए है, एन है, द है, इसके अलावा दिस है, दैट है, दीज है, दोज है, ठीक है। इनको हम ग्रामर की भाषा में कहते हैं आइडेंटिफायर्स। क्या कहते हैं? आइडेंटिफायर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? आइडेंटि-, ये आइडेंटिटी बताने का काम करते हैं। सपोज करो the cheat brought its worst time, ठीक है। एक सेंटेंस मैंने ये लिखा, एक सेंटेंस मैंने लिखा this is the worst time of my life. अब आप देखोगे यहां पर जो सुपरलेटिव लगा है ना, इससे पहले मैंने दा लगाया हुआ है, बिल्कुल सही है। अब आप कहोगे कि सर सुपरलेटिव तो यहां पर भी है, फिर आपने दा क्यों नहीं लगाया? इसलिए लगा, नहीं लगाया बेटा क्योंकि यहां पर इट्स पहले से लिखा हुआ है और इट्स क्या होता है, खुद एक आइडेंटिफायर होता है और किसी भी सेंटेंस में एक नाउन से पहले दो आइडेंटिफायर नहीं आ सकते। क्या आपने कभी ऐसा सेंटेंस लिखा हुआ देखा है, the an Apple, सुना है क्या कभी लिखा हुआ? क्योंकि एक आइडेंटिफायर ये है, एक आइडेंटिफायर ये है, तो दोनों कैसे लगा दोगे? किसी भी नाउन से पहले जो आगे नाउन लिखा हुआ है उससे पहले आइडेंटिफायर एक ही आ सकता है, एक ही आ सकता है, दो दो नहीं आ सकते। तो ये मन में डाउट मत रखना। I hope clear हो गया होगा ये सभी को। चलिए अब अगर आपको ये बात क्लियर है, इस क्वेश्चन में आते हैं। यहां पर देखो बहुत सिंपल सा लॉजिक है, जरा समझना और आंसर करेंगे। देखो इंग्लिश लैंग्वेज बड़ी सिंपल है, वो कहती है कि अगर तुम्हें किसी बात को कहना है अगर तुम्हें किसी बात को कहना है तो कहने के लिए बाद में लगाओ फुल स्टॉप, बाद में लगाओ फुल स्टॉप। जब लगा देते हो फुल स्टॉप तो बन जाता है वो सेंटेंस, जब लगा देते हो फुल स्टॉप तो बन जाता है वो सेंटेंस। फिर किताब कहती है, फिर इंग्लिश कहती है कि अगर तुम्हें पूछना है सवाल, अगर तुम्हें पूछना है सवाल तो लगाओ क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क लगाओगे अपने आप ही क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये तो बिल्कुल बेसिक है तीसरी क्लास की बात। हम इसी बात का अगर पालन करें और तीनों सेंटेंसेस को देखें तो हमें पता चलेगा ये तो क्वेश्चन है, ये सेंटेंस है, स्टेटमेंट है, ये सेंटेंस है, स्टेटमेंट है। क्लियर है? अब दूसरी बात समझने वाली ये है कि जब आप कहते हो बात, जब आप लगाते हो फुल स्टॉप, आप लिखते हो पहले सब्जेक्ट को, फिर बाद में अगर हेल्पिंग वर्ब है उसको, और फिर मेन वर्ब है उसको। जब आप बात को बताते हो, जब बात को बताते हैं तो पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर हेल्पिंग वर्ब लिख देते हैं और फिर मेन वर्ब लिख देते हैं। लेकिन जब बात को पूछते हैं, क्वेश्चन करते हैं, तो पहले लिखते हैं हेल्पिंग वर्ब, फिर लिखते हैं सब्जेक्ट और फिर लिखते हैं मेन वर्ब। अब अगर ये बात आप समझ जाएं तो इस पहले ऑप्शन में आइए, हाउ लॉन्ग इट, इट आपका प्रोनाउन है तो सब्जेक्ट बनेगा, टेक्स आपका वर्ब है। क्या आया? पहले सब्जेक्ट आया फिर वर्ब आया। लेकिन ये भाई साहब हैं क्या? ये तो क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन थे तो पहले क्या आना चाहिए था? हेल्पिंग वर्ब आना चाहिए था। है क्या? नहीं है, सेंटेंस गलत है। लिखेंगे how long does it take, how long does it take. पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब। आ जाओ दूसरे वाले सेंटेंस में, क्या लिखा है बाद में? सेंटेंस है, ये स्टेटमेंट है, क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन नहीं है तो पहले क्या आएगा? सब्जेक्ट आएगा। क्या आएगा? सब्जेक्ट आएगा। देखो जरा, हैव क्या है? हेल्पिंग वर्ब। बिन प्रैक्टिसिंग क्या है? मेन वर्ब। यू क्या है? सब्जेक्ट। क्या लिखा है पहले? हेल्पिंग वर्ब। क्या है ये? स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट है, पहले सब्जेक्ट लिखो। Where have you been practising नहीं, where you have been practising, where you have been practising लिखोगे तब जाके सेंटेंस क्या होगा? सही होगा। पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब और फिर मेन वर्ब, क्योंकि यहां पे फुल स्टॉप लगा है। आ जाओ तीसरे में, क्या लिखा है? फुल स्टॉप लगा हुआ है। फुल स्टॉप लगा हुआ है तो क्या है? स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट है तो देखो पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर मेन वर्ब, हाँ या ना? पहले सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर मेन वर्ब। किसमें लगता है? सेंटेंस में, स्टेटमेंट में। क्या ये स्टेटमेंट है? 100% स्टेटमेंट है। अगर 100% स्टेटमेंट है तो यही आपका जो है वो राइट आंसर है, यही आपका जो है राइट आंसर है। आई होप सभी को क्रिस्टल क्लियर होगा। 2019, 2020, 2021, 2022 IBPS PO के प्री एग्जामिनेशन में चारों साल इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछा गया है। नहीं तो आप पेपर उठा के देख लीजिएगा, पेपर उठाकर जो है देख लीजिएगा, ठीक है। सच आर्बिट्ररी स्टेप भी हो सकता है, एन आर्बिट्ररी स्टेप भी हो सकता है, सच आर्बिट्ररी स्टेप भी हो सकता है। क्लियर है? सी ऑप्शन जो है वो आपका राइट आंसर है। 11.63% पर बच्चे जो है राइट आंसर दे रहे हैं। अगला सवाल ये रहा आपके लिए, पढ़िए जरा, बढ़िया सवाल है, 45 सेकंड्स दे रहा हूं, बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट्स लाया हूं आज आपके लिए। नंबर गलत आ रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, पहला ही तो दिन है आज एरर का, आएंगे कम आएंगे आज, पक्की बात है। बड़ा ही ट्रिकी सवाल है ये। चलो देखते हैं, अब देखते हैं कि क्या कह रहा है सेंटेंस का मीनिंग देखते हैं। देखो व्हेन का मतलब होता है जब, जब। पहला सेंटेंस देखते हैं, the car hit him when he had cross the road. मान लो ये रोड है, ये बंदा जो है यहां से क्रॉस कर रहा था, ये इसका घर था, इसने रोड क्रॉस कर लिया, जब कार ने इसे टक्कर मार दी, जब इसने रोड क्रॉस कर लिया, ये घर में जा रहा था, घर के अंदर घुस गया, कार ने कहा अबे तू घर में कैसे जा रहा है, कार इसके पीछे पीछे आई और कहा जहां तू वहां मैं, और उसको ठोक के चली गई। ये बात बिल्कुल इलॉजिकल है। रोड क्रॉस करने के बाद टक्कर मारने का सिलसिला बिल्कुल इलॉजिकल है। ये रोड क्रॉस कर चुका था, कार तो रोड पर चल रही होगी ना, इसके पीछे पीछे थोड़ी ना आएगी ये। ये तो भाई गड़बड़ आंसर है। जो गड़बड़ इसमें है वही गड़बड़ दूसरे वाले में भी है, दोनों सेम ही। कार ने टक्कर मारी जब उसने रोड क्रॉस कर लिया था। अरे भैया रोड क्रॉस कर लिया था तो कौन सा ये हैवी ड्राइवर था जो सीधा उसके पीछे पीछे चला गया, ठीक है, ऐसा तो नहीं हुआ होगा, ये भी गलत है।
The, अब यहां पर जो तीसरा सेंटेंस है सी वाला, ये भी गलत है। इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब है कि मान लो ये रोड है, ये भाई साहब रोड जो है क्रॉस कर रहे थे, तो कार यहां से आई, इसका मतलब है कार टक्कर मारती रही, ये रोड क्रॉस करते रहे। यार कार को भी टक्कर मारने में बड़ा मजा आ रहा था, इनने भी कहा चलो टक्कर खा ही रहे हैं तो ढंग से खा लेते हैं, खाते ही रहते हैं। कार टक्कर मारती रही, ये रोड क्रॉस करते रहे। दोनों कॉन्टिन्यूस में लिखे हुए हैं, दोनों ही किस में लिखे हुए हैं? कॉन्टिन्यूस में लिखे हुए हैं। जब हम कॉन्टिन्यूस में लिखते हैं तो इसका मतलब है वो काम हो रहा है, चलता जा रहा है, होता जा रहा है। तो इसका मतलब है कार टक्कर मारती रही, ये रोड क्रॉस करते रहे। कहा इतने प्यार से तो आज तक किसी ने सहलाया नहीं हमें, आज पहली बार जो है बढ़िया <laughs> निशान देखने को मिलेंगे, घर पहुंचेंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता। This is also wrong. इसको हम ऐसे लिखेंगे, the car hit him, the car hit him. Car ने उसे टक्कर मार दी, कार ने उसे टक्कर मार दी। कब? व्हेन. कब मारी होगी टक्कर मेरे भाई? जब वो क्रॉस कर रहा था। कर रहा था मतलब continuous. When he was crossing the road, when he was crossing the road मतलब कार ने उसे तब टक्कर मारी जब वो रोड क्रॉस कर रहा था, बीच में था, कार उड़ाकर चली गई। ये सेंटेंस जो है सही है। ऑल आर इनकरेक्ट इसके राइट आंसर है। ए ऑप्शन को क्लिक करेंगे। 55.56% बच्चे जो है राइट आंसर दे रहा है। मैं तुम्हें पूरी पिक्चर दिखाता हूं कि सेंटेंस का मतलब क्या है। पिक्चर क्या होती है, देर तक दिमाग में रह जाती है, थियरी तो भूल जाते हैं लेकिन पिक्चर जो है, यहां पर वाइल भी आ सकता है, यहां पर व्हेन की जगह वाइल भी आप लगा सकते हैं, दोनों ही सही है, दोनों ही सही है। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, पढ़ो जरा, पैंतालीस सेकंड है तुम्हारे पास, पढ़ लो जरा बढ़िया तरीके से एक बार। चलिए, आज सुबह आई थिंक पेड क्लास में मैं यही कॉन्सेप्ट करवा रहा था। अगर कोई बच्चा इस क्लास में होगा तो आंसर कर पाएगा, जो बच्चे नहीं है पेड बैच में वो जरा सुने। देखो ये यूज टू एक मॉडल होता है। अगर मैं कहता हूं he use to play, he use to play, तो ये जो यूज टू मॉडल है ना, इसका मतलब होता है पास्ट की हैबिट। इसका मतलब है कि ये जो काम है ये पास्ट में आदत के अनुसार होता था। ही यूज टू प्ले का मतलब है कि वह खेला करता था, वह खेला करता था, क्या है, पास्ट की हैबिट है। लेकिन देखो ये यूज टू क्या है, मॉडल है। सब्जेक्ट के बाद जब कोई चीज लिखी जाती है तो ये यूज टू मॉडल है। अगर मैं यहां पर ऐसे लिख दूं he is Used to playing, he is used to playing. याद रखें जब सब्जेक्ट के जस्ट बराबर में हम यूज्ड टू नहीं लिखते, उससे पहले कोई वर्ब लिख देते हैं, तो इसका मतलब होता है किसी चीज का आदी होना, किसी चीज का आदी होना, किसी चीज का आदी होना, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, वो टीवी देखा है, ब-, पहले मूवी देखने आते थे तो मुकेश का एक एडवर्टाइजमेंट आता था कि मैं पहले तंबाकू का सेवन किया करता था, मैं तंबाकू का सेवन किया करता था, कब? पास्ट में तंबाकू का सेवन किया करता था, ठीक है। तो कैसे बोलेंगे? I use to consume tobacco, I use to consume tobacco, मैं टबैको का सेवन किया करता था, ठीक है। लेकिन मान लो तुम्हें तंबाकू, तम-, टबैको की आदत है, खाने की आदत है, तो तुम कैसे बोलोगे कि मैं तो टबैको खाने का आदी हो चुका हूं, I am use to consuming tobacco, मैं टबैको खाने का आदी हो चुका हूं, मैं हैबिचुअल हो चुका हूं। तो क्या कहोगे? I am use to consuming tobacco, ठीक है। क्योंकि मुझे भी एक दिन पिक्चर में आना है, टीवी से पहले एडवर्टाइजमेंट में मेरा भी चेहरा आना चाहिए, ठीक है। तो उसका मतलब ये होता है। अब यहां पर आप देखो, मैं आपको सेंटेंस पढ़िए जरा एक बार क्या कहा जा रहा है। As he lives in the mountains, यार ये गड़बड़ हो गई मेरे से, सेंटेंस गलत कर दिया मैंने। As he lives in the mountains, क्योंकि वो कई सालों तक माउंटेन में रहा है। She is used to linking, she sorry, she is used to hiking steep trails, उसको आदत है ऊपर हाइक करने की। हमें यहां तक पहुंचना ही नहीं है। क्यों नहीं पहुंचना? क्योंकि यहां पर देखो फॉर ईयर्स लिखा हुआ है। अगर हम किसी चीज में फॉर ड्यूरेशन के लिए लगाते हैं तो उसको हम लिखते हैं किसमें? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में लिखते हैं। तो यहां पर हैज बीन लिविंग होना चाहिए था, फॉर और सिंस के साथ हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस लगाते हैं। तो ये क्या हो गया? गलत हो गया। आ जाइए दूसरे ऑप्शन में, बीइंग एजाइल। एजाइल का मतलब क्या होता है? एक्टिव होना बेसिकली। क्योंकि वो एक्टिव है इसीलिए वो आदी हो चुका है ठंडे और चौपी वाटर्स में तैरने का रोज, और वो रोज तैरता है। ये सेंटेंस क्या है? एकदम सही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर सी में आएंगे, he is used to playing the guitar every weekend. अब अगर देखो आपको क्या दिख रहा है, is used to playing guitar दिख रहा है ना, इसका मतलब है ये कह रहा है कि वह गिटार खेलने का आदी हो चुका है। लेकिन जब आप सेंटेंस को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि अब ये गिटार खेल चलाता ही नहीं है, मतलब प्लेइंग का मतलब चलाना होता है। अभी ये गिटार चलाता ही नहीं है, कैसे पता चलता है? देखो लिखा है but he hasn't picked it up in year, सालों से इसने गिटार को उठाया ही नहीं है। सालों से उठाया नहीं है तो इसका मतलब है प्रेजेंट में चलाता नहीं है। प्रेजेंट में चलाता नहीं है तो ये नहीं आ सकता। पास्ट में चलाता था, पास्ट में चलाता था तो ये पास्ट हैबिट है। अगर पास्ट हैबिट है तो यहां पर ही यूज टू प्ले होना चाहिए, ही यूज टू प्ले होना चाहिए। अकेला जो बी सेंटेंस है वही आपका राइट सेंटेंस है। पिछले साल मेंस एग्जामिनेशन में जो है वो यूज टू मॉडल से क्वेश्चन आया था एक, आ, वो क्वेश्चन मुझे याद नहीं है, मैं कल जरूर करवाऊंगा आपको। इसका जो राइट आंसर है वो बी ऑप्शन है।
बत्तीस पॉइंट चार एक परसेंट बच्चों ने राइट आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे आते हैं अगले सवाल पे, seventh question for you guys. पढ़िए जरा, 45 सेकंड्स हैं आपके पास, दोबारा से बहुत अच्छे से पढ़िएगा, आंसर आएगा। चलिए जरा देखते हैं क्या कहा जा रहा है। She carefully place the delicate vase, vase किसको कहते हैं? फूलदान को कहते हैं। On the middle shelf, on the middle shelf. अब देखो, मान लो ये मेरे हाथ में एक वास है, ठीक है, ये वास दिख रहा है तुम्हें, और ये शेल्फ है। तो अगर मैंने वास को यहाँ पे रख दिया ऐसे, ठीक है, तो क्या बोलेंगे? ऑन बोलेंगे। ऑन सरफेस के लिए यूज किया जाता है, तो ऑन the shelf क्या है? सही है। क्या है? सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ये एकदम सही है। अब जरा आ जाओ दूसरे पर। The adventurous child manage to, ये जो चाइल्ड था बड़ा ही खिलाड़ी किस्म का था, एडवेंचरस था। ये क्या कर रहा था? स्क्रैम्बल कर रहा था। स्क्रैम्बल का मतलब क्या होता है कि मान लो एक पेड़ है, एक पेड़ है और ये इसकी टहनियां हैं, ठीक है, कुछ टहनियां जैसी लग नहीं रही, आदमी ज्यादा लग रहा है ये मान लेते हैं, लेकिन पेड़ है। तो ये क्या कर रहा है, इस पे स्क्रैम्बल कर रहा है। स्क्रैम्बल का मतलब होता है चढ़ना। क्या करना? चढ़ना। और चढ़ चढ़ कर यानी क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। स्क्रैम्बल का मतलब होता है चढ़ना। चढ़ रहा है तो क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। और मूव कर कर मान लो ये पेड़ है, ये टहनी है उसकी, तो इस टहनी के ऊपर खड़ा हो रहा है, चढ़ते चढ़ते क्या कर रहा है? इस टहनी के ऊपर आ रहा है। तो ऑन सरफेस के लिए यूज करते हैं, मूवमेंट के लिए टू यूज करते हैं। यहां पर ऑन the highest branch नहीं आना चाहिए, on to the highest branch आना चाहिए। कौन सा आना चाहिए? On to the highest branch जो है वो आना चाहिए, इसीलिए ये सही होगा। बढ़िया कॉन्सेप्ट है ये। सी ऑप्शन में देखिए, यहां पर लिखा है during the hot air balloon ride, ये हॉट एयर बलून से जो है मूव कर रहे हैं और ये ग्लाइड कर रहे हैं ओवर द फील्ड। किसी चीज को जब हम क्रॉस करते हैं तो ओवर द फील्ड्स नहीं बोलते, अक्रॉस द फील्ड्स बोलते हैं, मतलब एक कोने से दूसरे कोने की तरफ जाना। तो यहां पर क्या आएगा? अक्रॉस द फील्ड्स जो है वो राइट आंसर होगा। इसका राइट आंसर जो है वो ए ऑप्शन है, बाकी सारे के सारे क्या है? गलत हैं। 10.74% बच्चे जो है इसको आंसर कर रहे हैं। देखिए एक बात समझिएगा, हो सकता है क्लास में बहुत सारे बच्चों को नंबर नहीं बन रहे हो, हो सकता है क्लास में बहुत सारे बच्चों को ये डिफिकल्ट भी लग रहा हो, लेकिन एक बात कभी नहीं भूलना कि आप जो एग्जाम देने जा रहे हो वो आसान एग्जाम नहीं है। अगर आप अभी से इनको करने की कला नहीं सीखेंगे, आंसर सही है गलत है डज नॉट मैटर, लेकिन वो आंसर कैसे आया है या उस आंसर तक आने के लिए मैं आपको कौन सा रास्ता दिखा रहा हूं, जब तक आप उस रास्ते को नहीं पकड़ेंगे, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, एग्जाम से पहले कम से कम 100 बार, तब तक 101वीं बार जब वो आपके एग्जाम में आएगा तब ही आप उसको सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो आंखें बंद करके सोचते ही रह जाएंगे कि आपके साथ क्या हो रहा है। एग्जामिनेशन को क्रैक करने की, और मैं जब बात एग्जाम की करता हूं मैं प्री की बात नहीं करता, सिर्फ प्री और मेंस दोनों की बातें करता हूं। प्री और मेंस दोनों को क्रैक करने के लिए दो बहुत बड़ी कला चाहिए। पहला ऑब्वियसली बात है नॉलेज बहुत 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 ज्यादा जरूरी है, लेकिन सिर्फ नॉलेज से भी कुछ नहीं होने वाला। जो नॉलेज आपने गेन की है ना, उसका रेपिटेशन आपने कितनी बार किया है, एक ही कॉन्सेप्ट के कितने सवाल आपने बार-बार निकाले हैं। जब आप एक ही सवाल को, एक ही कॉन्सेप्ट के सवाल को बार-बार निकालते हैं तो आपकी स्किल बनती है उसमें। अगली बार वो सवाल आता है तो आपके दिमाग की बत्ती पहले ही जल जाती है, शुरू में नहीं जलेगी, लेकिन इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को आप करते रहिए, 3-4 महीनों में आपकी बत्ती अपने आप जलना शुरू होगी और आप एग्जाम से सेंटेंस लिखते ही बता दोगे कि इसमें यह प्रॉब्लम आ गई है। अगर आप टॉपर्स का इंटरव्यू देखेंगे, शॉर्ट्स देखेंगे, तो हर बच्चा, even A I R one, A I R two, A I R third, तीनों ने कहा है कि वो सुपर मॉक्स भी लगाते थे और एडिटोरियल सेशन भी लगाते थे। उसका कारण, सक्सेस का कारण भी है कि right from the first day हम टारगेट हमारी जॉब को कर रहे हैं, हम प्री को टारगेट नहीं कर रहे, हम मेंस को टारगेट नहीं कर रहे। हमारा मकसद है यहां पर जॉब के लिए तैयारी करना, और भारत में जॉब की तैयारी करने का मतलब है थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मार्क्स नहीं बन रहे हैं तो उससे नेगेटिव मत होइए, एक लर्निंग लीजिए कि जो आज सीखा है कोशिश करूंगा कल गलती ना हो। That is something that you have to do. Positive mindset रहना चाहिए। और एक कॉमन सेंस भी तो लगाओ, मेंस में 60 से 70% पे तो जॉब मिल जाती है। 100 में से 60 नंबर हैं आपके, एग्जाम्पल बता रहा हूं, 60% हैं, तो आप नौकरी पे लग जाते हो। इसका मतलब जानते हो कि आप 40 गलत कर सकते हो, 40 गलत कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि आपको 100 आउट ऑफ 100 की तैयारी करनी है, आएंगे भी नहीं कभी मेंस में, आपको अपना बेस्ट देना है, वो तैयारी करनी है। अगला सवाल आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए जरा, ये पैटर्न दोबारा से चेंज हुआ है, 45 सेकंड्स दे रहा हूं मैं आपको। कंफ्यूजन होगा शुरुआत में, बहुत कंफ्यूजन होगा, होता है भाई, होता है।
चलिए आगे देखते हैं, समझते हैं कि क्या कहा जा रहा है, कैसे कहा जा रहा है। People notoriously fail to stick to New Year's resolutions and this year it may be even harder. अब देखो यहां पर कुछ बहुत ही बेसिक गलतियां दिख रही हैं। क्या आप मान लो आपको समझ में नहीं आया, पीपल नोटोरियसली, आपको मान लो नोटोरियसली का मतलब नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं है। Fail to stick to New Year's resolutions, resolutions क्या है? प्लूरल है, ठीक है। <clears throat> एंड दिस ईयर, और इस साल, इट, इट का मतलब क्या है? रेजोल्यूशंस। इस साल ये और भी ज्यादा सख्त होंगे, तो ये प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए आप इट तो नहीं लगाते, दे लगाते हैं। पहली प्रॉब्लम तो ये है, ठीक है। They may be even harder. अब देखिए, अब यहां पर आपको क्या प्रॉब्लम नजर आ रही है? People notoriously fail to stick to New Year's resolution. यहां पर न्यू ईयर्स रेजोल्यूशन नहीं आएगा। क्या आप लोगों से यह कहते हैं कि आपका न्यू ईयर्स रेजोल्यूशन क्या है? या आप ये कहते हैं कि आपका न्यू ईयर रेजोल्यूशंस क्या है? यहां न्यू ईयर रेजोल्यूशंस क्या है? यहां पर ये जो अपोस्ट्रोफी लगाया हुआ है इसकी जरूरत ही नहीं है, इसकी जरूरत ही नहीं है। एरर कहां पर है? सेकंड पार्ट में है और थर्ड पार्ट में है। बी पार्ट जो है आपका एरर है, बी पार्ट जो है आपका एरर है। 26.28%। मैं एक शॉर्ट्स आज जारी करूंगा, आज अपलोड हो जाएगा। आ, कल मैंने ए I R three का इंटरव्यू लिया था और उससे पूछा था कि जब सुपर मॉक लगाते थे तो आपके शुरू के दिनों में कितने नंबर बनते थे, तो उसने बताया था कि सर जब मैंने आपका पहला सुपर मॉक लगाया था 2023 में, कब? शायद जुलाई 2023 में उसने लगाया था और आज शायद वो अपलोड हो जाएगा यूट्यूब पर। उसने कहा है कि पहले सुपर मॉक में मेरे जो है लगभग 4 नंबर बने थे। कितने नंबर बने थे? 4 नंबर बने थे पहले सुपर मॉक में। लेकिन एग्जाम की डेट आने तक मैं सुपर मॉक में 30 क्वेश्चन देता था उस टाइम, 24 या 25 स्कोर करने लग गया था। तो बात यहां पर कंसिस्टेंसी की है, सीखने की है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल ये रहा, 45 सेकंड है आपके पास। अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे ना, 45 सेकंड बहुत हैं, बहुत हैं।
चलिए देखिए कुछ बेसिक एरर्स हैं इसमें। जैसे देखिए foreign companies as well as local ones, कहा जा रहा है फॉरेन कंपनीज और लोकल कंपनी जो है उन्हें अच्छा एक्सेस चाहिए, ठीक है। अब देखो मैंने एक सेंटेंस लिखा, I need access dash the safe, मुझे अलमारी का एक्सेस चाहिए। मुझे बताओ कि मैं यहां पर कौन सा प्रपोजिशन लगाऊंगा। लगभग सात आठ दिन पहले सुबह एडिटोरियल के सेशन में मैंने ये करवाया था। एक्सेस जो शब्द है उसके साथ हमेशा टू प्रपोजिशन लगता है। लिखेंगे I need access to the safe, तो यहां पर टू नहीं आएगा, तो पहली बात तो फॉर लगाइए, ठीक है। फिक्स प्रपोजिशन का क्वेश्चन है। Foreign companies as well as local ones need good access to land procurement in remote parts, in remote parts for potential manufacturing, for potential manufacturing, किसकी मैन्युफैक्चरिंग? और नहीं, ऑफ, किसकी मैन्युफैक्चरिंग? असेंबली यूनिट्स की मैन्युफैक्चरिंग। और का यहां पर कोई लॉजिक नहीं है। तो अगर आप देखेंगे सेकंड और फोर जो है वो आपका एरर पार्ट है, बी में जो है आपके एरर है। देखते हैं जरा आगे बढ़ते हैं। पचपन पॉइंट नौ एक प्रतिशत बच्चे जो है वो एकदम राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए दसवां सवाल ये रहा आपके लिए। इससे पहले मैं आपको दूसरे क्वेश्चंस पे लेके जाऊंगा पहले। हाँ जी, पहले कॉलम वाले कुछ क्वेश्चंस करेंगे। अ, नया पैटर्न है, अच्छे से पढ़िए। 45 सेकंड्स दे रहा हूं आपको। टाइप 1, आपको मैच करके बताना है कि कौन सा मैच हो रहा है। चलिए अब यहां पे देखो पहला गेम क्या खेलते हैं कॉलम बेस्ड क्वेश्चन में। पहला गेम खेलते हैं ग्रामर का। पहला गेम खेलते हैं क्या? ग्रामर का। कैसे खेलते हैं जरा समझाता हूं। पिछले साल के क्वेश्चन से इंस्पिरेशन लिया है। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि ये जो तीन लाइंस दी है ना, ये देखो कि किसके साथ मैच हो रही हैं, जिसके साथ मैच हो रही हैं वही आपका आंसर है। जरा करते हैं, पढ़ते हैं। The power of the people is more important than, यानी जो लोग हैं उनकी पावर ज्यादा इंपॉर्टेंट है किससे? The power of the government. Obviously बात है, लोगों की पावर ज्यादा है सरकार की पावर से, यानी हमें ए एफ का कॉम्बिनेशन दिख रहा है, ठीक है। अब दूसरा देखिए, we can not progress without the participation of, हम प्रोग्रेस नहीं कर सकते बिना भागीदारी के। किसकी भागीदारी के? Of the 1.25 billion people of the country. यानी यहां पर आप देख रहे हैं बी का कॉम्बिनेशन ई के साथ बन रहा है, बिल्कुल सही है। अब क्या करेंगे बच्चे, जनरली क्या करते हैं, भावनाओं में बह जाते हैं और फिर सोचते हैं कि अच्छा अब लगता है कि सारे ही कॉम्बिनेशन बन रहे होंगे। पढ़िए जरा, It is not possible to move forward without, it is not possible to move forward, यहां पर विदाउट लिखा है और यहां पर लिखा है पावर ऑफ द पीपल। आप लोग देखेंगे आपको एकदम अर्थ के आधार पर दोनों जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये कनेक्शन बनेगा नहीं। क्यों नहीं बनेगा? आपके अंदर कॉमन सेंस होना चाहिए कि आप देख रहे हैं बाकी जितने भी ऑप्शंस हैं जिसमें जब पावर का जिक्र हुआ हमेशा उससे पहले इन्होंने दा लगा रखा है। तो अगर आपको पहले से नहीं पता था तो आपको इसको देखकर तो कम से कम पता चलना चाहिए कि पावर जो नाउन है उसके पहले द आर्टिकल देना जरूरी है। और अगर आप देख रहे हैं डी ऑप्शन में जो है द आर्टिकल दिया हुआ ही नहीं है, सिर्फ पावर ऑफ द पीपल लिखा हुआ है। इसका मतलब है ये कनेक्शन जो है वो बनेगा ही नहीं, ये कनेक्शन जो है वो बनेगा ही नहीं। कॉम्बिनेशन जो बनेगा वो किसका बनेगा? ओनली ए एंड बी का बनेगा। ये जो है आपके साथ पहला गेम होगा कॉलम बेस्ड क्वेश्चंस में, क्योंकि आंसर की कभी निकल कर आती नहीं है, हमें पता नहीं चलता कि गड़बड़ कहां पर है। मैंने कम से कम नहीं तो 6 या 7 सवाल देखे हैं सेम ही पैटर्न पर आते हुए, जहां पर अनुवाद करने में तो मिक्स हो रहा है लेकिन ग्रामेटिकल एरर है उसमें। तो अगर ग्रामेटिकल एरर है तो ये कनेक्शन बनना संभव नहीं है, नहीं है संभव तो भैया इसको नहीं बनाएंगे, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। ए ऑप्शन जो है उसको क्लिक करते हैं, देखते हैं कितने बच्चों ने, 50% बच्चों ने जो है राइट आंसर दिया है। ठीक है, सीखने की कोशिश करिए। 15वां सवाल, लॉजिक लगाइएगा अच्छे तरीके से, ये रहा आपके सामने forty fifth question, sorry fifteenth question. चलिए, when it comes to LED lighting technology led to several, कोई लॉजिक नहीं, लो ऑन पावर कोई लॉजिक नहीं। When it comes to LED lighting technology there is no better alternative than HPL। ये मिक्स हो रहा है कि जब बात एलईडी लाइटिंग टेक्नोलॉजी की आती है एचपीएल से बढ़िया कोई चॉइस नहीं, ऑल्टरनेटिव का मतलब चॉइस हो गया, तो ए और एफ का कॉम्बिनेशन हमें दिख रहा है क्लियरली। अब अगर हम आगे पढ़ें, lack of structured approach, structured approach की कमी किसके प्रति, इंप्लीमेंटेशन ऑफ लेबर लॉज के प्रति हैज, उससे क्या हुआ है, कई ऐसी situation has led to several blatant violation, इनकी वजह से कई चीजों का उल्लंघन हो गया है। इसका मतलब है बी और डी का कॉम्बिनेशन जो है वो सही बन रहा है। अब अगर आप नीचे ऑप्शंस में जाएंगे तो आपको देखो ए एफ और बी डी कहां दिख रहे हैं, ए और बी पर दिखाई दे रहे हैं। यहां पर आप देखिए बी एंड सी है तो ये तो हो नहीं सकता, तो answer all A B and C होगा, आपको तीसरा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, कोई और पॉसिबल आंसर जो है वो हो ही नहीं सकता। देखते हैं जरा, चौबीस पॉइंट चार सात प्रतिशत बच्चे जो है राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए अगला सवाल ये रहा आपके सामने, पढ़िए जरा इसको, यहां पर देखते हैं क्या पॉसिबिलिटीज बनती हैं। कोई नहीं, दोबारा ये पीडीएफ आपको English with Anubhav sir Telegram channel पर मिलेगा, एक बार अच्छे से रिवाइज करना, जो चीजें मैंने बताई हैं उनका ध्यान रखना एक बार। आज पहला दिन था तो समय ज्यादा ले रहा हूं मैं। चलो अब देखो तुमने इस क्वेश्चन को देखा, ये नया वैरायटी आ गया। अब यहां पर जब तुम ऑप्शन देखोगे तो इसमें सिर्फ बोथ ए एंड सी का ऑप्शन है। पहला ऑप्शन पड़ा India has a problem of, Bharat में प्रॉब्लम है किसकी, सरप्लस एंड अनस्किल्ड लेबर की प्रॉब्लम है, यानी ए और एफ का कॉम्बिनेशन पक्का है। अगर ए एफ का पक्का है तो या तो ये सही होगा या फिर ये सही होगा। अब तुम्हें दोबारा बनाने की जरूरत नहीं, सी को देखो, सी कौन सा है देखिए जरा एक बार, सी एफ है, सी एफ, सी एफ को देखो मिलाकर, increasing in hiring cost has, ये कॉलम टू लिख दिया, हैज, आगे क्या है सी एफ हैज, लॉजिक नहीं है इसका, तो ये भी गलत हो गया। ए जो है वो आपका राइट आंसर है, ए जो है वो आपका राइट आंसर है। इसको 88.18% बच्चे दे रहे हैं। बड़े देर के बाद राहत की सांस आई होगी ना, आज गलत सारे, बहुत सारे गलत हो रहे होंगे आज के क्लास में, पहला क्लास है ना इसलिए गलत हो रहे हैं। मैं बच्चों वाले के Ram has a book, Ram have a book, बताओ कौन सा सही, तुम भी खुश मैं भी खुश, पार्टी कर रहे हैं मजे कि आज तो सर ने क्या ही सवाल कराए थे, पूछ रहे थे कि राम के साथ हैज आएगा हैव आएगा, मैंने झट से बता दिया। फिर एग्जामिनेशन हॉल से तुम निकलोगे मायूस, पसीने में घिरे हुए कि ये किस क्या ही पढ़ा दिया हमें, पहले यूट्यूब में घुसकर ही मुक्का मारूंगा सर के मुंह पर, अगली बार 11 बजे क्लास लगेगी। तो ऐसी स्थिति, ऐसे मुक्के मैं खाना चाहता नहीं हूँ, इसीलिए मैं वही कोशिश करता हूँ करवाने की कि तुम हो सकता है क्लास में बैठ के बहुत रो, ये 4 महीने तुम्हें रोज आंसू आए कि भैया नंबर बन ही नहीं रहे हैं, लेकिन जब एग्जाम हॉल से निकलो तो भैया खुशी के साथ निकलो। वो मेरा मेन ऑब्जेक्टिव है, सभी का वही होना चाहिए, ठीक है। इसी बात पे एक ज़बरदस्त लाइक ठोक दिया, मैं थक गया बोलते बोलते, 50 मिनट से लगातार बोल रहा हूँ। एक बार फटाफट बढ़िया सा लाइक ठोक दीजिए ताकि मैं 30 सेकंड का एक ब्रेक भी ले लूँ छोटा सा, लाइक के बहाने ही। पानी का है बिल्कुल। धीरे धीरे जब यही क्वेश्चन सही होंगे ना तब आएगा मजा, समय लगेगा लेकिन एकदम नहीं होगा, समय लगेगा। चलो भाई लाइक कर दो यार।
अगला सवाल पढ़ो जरा, 45 सेकेंड्स फिर आपके पास। अच्छा ऑप्शन ही नहीं दिख रहा क्या? ये तेरी ऑप्शंस नहीं दिखते, पढ़ो जरा, बढ़िया सवाल है, पढ़ना पड़ेगा ये तो। मैं बिल्कुल एरर नहीं ढूंढ पाओगे, मैं कह रहा हूं ना, पहली क्लास है, धीरे धीरे आएगा, धीरे धीरे नंबर बनेंगे। बड़े ही ट्रिकी तरीके से इसको बनाया गया है। कांग्रेस लीडर एच आर भारद्वाज, ठीक है, कांग्रेस लीडर एच आर भारद्वाज है, who made his name in Ingmar Bergman movies before featuring in hits like Game of Thrones. Game of Thrones में कांग्रेस लीडर एच आर भारद्वाज आ गए, सही बात है भाई। क्या बने थे? ड्रैगन? नहीं, ड्रैगन तो नहीं बने होंगे, आई थिंक ये तो कॉम्बिनेशन नहीं है। Congress leader H R Bhardwaj is set to take charge of Gap Inc, the largest apparel retailer. Congress छोड़ के सीधे इन्होंने एमएनसी ज्वाइन कर ली, ऐसा भी नहीं हो सकता। ये इसके साथ जुड़ेगा, एएफ जो है इसके साथ जुड़ेगा, यानी एएफ का कॉम्बिनेशन है। एएफ यहां लिखा भी हुआ है। अब दूसरा देखते हैं, इंडियन ओरिजिन सोनिया सिंघल 49। अब इंडियन ओरिजिन सोनिया सिंघल मतलब वो भारत की है, लेकिन भारत का ओरिजिन है लेकिन कहीं और की है, तो ये इनके साथ मिक्स होता दिख रहा है। बी और ई जो है उसका कॉम्बिनेशन है। तो जब तुम्हें पता है कि बी और ई बी कॉम्बिनेशन है और ए एफ बी कॉम्बिनेशन है, तो इसका answer all A B and C जो है वही राइट आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ऑप्शन डी, डी है ना, हाँ डी, 88.31%, बहुत बढ़िया। अगला सवाल ये रहा, 45 सेकंड है आपके पास। ये कंजंक्शन बेस्ड क्वेश्चन है, ये भी बहुत आता है, जरा सॉल्व करो, आराम से समय लो, सॉल्व करो। आज क्वेश्चन कम हो पाए हैं, चलो कोई बात नहीं, कल बढ़ाएंगे। आज थोड़ा एक्सप्लेनेशन में ज्यादा समय लग गया। अब देखो यहां पर क्या कहा जा रहा है, she decided to pursue a career in medicine. उसने डिसाइड किया कि वो मेडिसिन में अपना करियर बनाएगी। आगे लिखा है she wanted to make a meaningful impact on people's life. वो लोगों की जिंदगी में बदलाव लाना चाहती थी। तो उसने क्यों मेडिसिन चूज किया? क्योंकि वो लोगों की जिंदगी में बदलाव लाना चाहती थी, यानी ये रीजन है। और अगर रीजन है तो रीजन के लिए क्योंकि होता है, क्योंकि का मतलब होता है एज, सिंस, because, और फॉर, ठीक है, ये मतलब होता है क्योंकि का। तो अगर आप देखेंगे तो ये तो उड़ गया और यहाँ पर ये भी उड़ गया, एक ये, एक ये, एक ये, तीनों ही सही लग रहे हैं। अब जरा आगे पढ़ते हैं। पीपल्स लाइफ हर ओन एक्सपीरियंसेस, और साथ में लिखा है उसके खुद के एक्सपीरियंसेस में इंपैक्ट वो लाना चाहती थी लोगों की जिंदगियों पर और खुद के खुद के एक्सपीरियंसेस पर हेल्थ केयर। तो यहाँ पर जुड़ रहा है तो एंड आएगा, तो बिकॉज और एंड जो है इसका क्या होने वाला है, राइट आंसर जो है वो होने वाला है C option will be the right answer. 92.41% बच्चे राइट आंसर जो है वो दे रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 19वें सवाल को। चलिए 45 सेकंड्स हैं आपके पास, करिए जरा एक बार। अगर आज की क्लास में आपके 2-3 भी सही हुए हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है, ये जो मैंने सिखाया वो सीख जरूर लेना बस। Movement of freight 24 kilometre per hour and passenger 50 kilometre per hour trains, ठीक है, वाइल द पैसेंजर नहीं मिक्स हो रहा, अमंग द स्लोअर नहीं मिक्स हो रहा, रेवेन्यूज टू मैच एक्सपेंडिचर नहीं मिक्स हो रहा, यानी ए तो कहीं से नहीं जाएगा। अब यहाँ पर अगर आप देखो Indian freight fares are among the costliest globally, India के जो फ्रेट फेयर्स हैं वो सबसे महँगे हैं दुनिया भर में। वाइल द, देखो यहाँ पर कॉस्टलीएस्ट है, वाइल का मतलब होता है लेकिन, लेकिन जो पैसेंजर फेयर है वो सबसे सस्ता है, तो ये कॉन्ट्रास्टिंग स्टेटमेंट्स हैं, तो सी और डी जो है वो आपको मिलता हुआ दिख रहा है, सी और डी, ठीक है। अब जरा देखते हैं, the railways is unable to increase, क्या increase, revenues to match expenditure, जो रेलवेज है वो अपना आमदनी नहीं बढ़ा पा रही कि वो एक्सपेंडिचर से तालमेल खा पाए, तो सी एफ दिख रहा है। अब हमें सी और डी, सॉरी बी और डी था, है ना, बी और डी, सी और एफ, ठीक है, ये बी और डी था। तो यहाँ पर देखेंगे बी और डी, सी और एफ कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है बी और डी, सी और एफ, ठीक है। ई ऑप्शन जो है वो हमारा राइट आंसर है, ए पर जो है वो क्लिक करना चाहिए था। चलिए 28.81% बच्चे कर रहे हैं। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आज का, इसको सॉल्व करिए, 45 सेकंड है आपके पास। एक बार यार लाइक कर दो प्लीज, सारे के सारे, गुस्सा मत दिलाओ मेरे को।
कल से ऐसे चपटू क्वेश्चन लेके आऊंगा ना, आत्मा तृप्त हो जाएगी तुम्हारी। साढ़े छह सौ मुझे लाइव दिखाई दे रहे हैं, लाइक दिख रहे हैं कितने, चार सौ बानवे, गलत है ये, करो भाई लाइक। अब देखो यहां पर क्या कहा जा रहा है, you will not be eligible to join the advance research team and participate in the upcoming project. कहा जा रहा है कि तुम जो है एलिजिबल नहीं होगे एडवांस रिसर्च टीम को ज्वाइन करने के और अपकमिंग प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेट करने के। कब तक? जब तक तुम इस ट्रेनिंग को पूरा नहीं कर लेते। जब तक का मतलब होता है अनलेस। क्या मतलब होता है? अनलेस, ठीक है। तो अनलेस कहां लिखा हुआ है? यहां लिखा हुआ है, बाकी में अनलेस है नहीं, तो बी आपका जो है वो राइट आंसर रहने वाला है। चलिए 94.22% बच्चे जो है राइट आंसर दे रहे हैं। आज के क्लास में मैंने दो तीन क्वेश्चन छुड़वा दिए हैं क्योंकि समय देख रहा था मैं खत्म होने वाला है। होपफुली आपने बहुत लर्निंग जो है वो ली होगी आज की क्लास में, सीखा बहुत कुछ होगा। कंसिस्टेंटली मैंने एक मिनट भी ब्रेक नहीं लिया, कंसिस्टेंटली बोल रहा हूं ग्यारह बजे से। इसका मतलब है बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको सिखाए हैं। आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इन पीडीएफ्स को संभाल कर रखें, सीखें अच्छे से। नंबर नहीं बन रहे गोली मारो, नहीं बनने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सीखना इज इंपॉर्टेंट, एग्जाम में बनने चाहिए नंबर। अभी तो शुरुआत है मेरे भाई, आगे बहुत समय पड़ा हुआ है, सीखेंगे धीरे धीरे बढ़िया होंगे। एक बार रैंकिंग देख लेते हैं, शर्माना मत देखकर इसे, सिर्फ उसके लिए है। रिधि देखिए इतने चैलेंजेस के बावजूद भी उसने दस आंसर सही दिए हैं। दस बहुत अच्छा नंबर है आज के क्लास के लिए। पहले से पढ़ रही है तो बढ़िया भी कर रही है, ठीक है। मयूरी नाइन, मयूरी का नाम आई पहली बार सुना। घोस्ट ऑपरेटर पुराना बच्चा काफी समय से आ रहा है, नौ सही कर रहा है। टिशा भी आई थिंक, दिशा, हिमांशी, अमीषा भी आई थिंक काफी समय से। आकाश, रजत, विशाल, राजनंदिनी, श्रीयांश, विक्रम, रजत, नीलम, डाउट है तो डी टाइप करें। भगवान क्या लिखा है भाई इसने, राजीव, साक्षी, रासिका, सुमन, तान्या, अल्केमिस्ट, अंशुल, विकास, किम जोंग अन, बबीता, तनु, शिल्पा, आकांक्षा। मेरे ख्याल से अगर आप मुझसे तीन महीने से पहले से जुड़े हैं तो अगर आपकी क्लास में आज छह नंबर हैं तो आप ठीक कर रहे हैं, बुरा नहीं कर रहे। अगर आपको एक से लेकर तीन महीने हुए हैं तो आपके चार पांच नंबर भी हैं तो भी काम चल जाएगा, इससे कम है तो भी चल जाएगा। बिल्कुल नए नए ताजा ताजा माल हो, नंबर देखो मत, सीखने की कोशिश करो। चलिए देखते हैं जरा एक बार, मिलते हैं आपसे कल सुबह आठ बजे एडिटोरियल सेशन में। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा। इंग्लिश वाणी में एनरोल नहीं किया तो मैं बता देता हूँ बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। मैं कभी जनरली जबरदस्ती कोर्स को प्रमोट करता ही नहीं हूँ, मेरी आदत ही नहीं है। लेकिन अगर मैं कह रहा हूं ना कि किसी चीज में कुछ बढ़िया है तो कर लो। इसका रीजन ये है कि पिछले एक साल से देख रहा हूं, सर स्पोकन करवा दो, सर बेसिक करवा दो, स्पोकन करवा दो, बेसिक करवा दो, यूट्यूब पर करवा दो। यूट्यूब पर करवाना संभव नहीं है क्योंकि बहुत सारे चैलेंजेस हैं। ऑलरेडी मैं दो क्लास लगाता हूं और भी टीम की क्लासेस होती हैं, तो इसीलिए भाई एक बार इसको कर लेना अगर आप करना चाहते हो। और इसमें सीट्स बहुत जल्दी फुल होंगी मेरे ख्याल से, बहुत जल्दी।
मिलते हैं आपसे, ध्यान रखिएगा अपना।